To my YouTube channel YONEEK CLASSES. तो आज से हम अपनी जो एक नई सीरीज़ है वो स्टार्ट करने वाले हैं। जैसे कि आप सभी को पता होगा हमारे चैनल पर आपको C TET, S TET, U P TET या फिर आप D triple S B, T G T social science या के वी एस के लिए तैयारी कर रहे हैं, उन सब के लिए मटेरियल बहुत अच्छे से वीडियोज़ जो हैं तैयार करके आपको दी जाती है। साथ ही साथ में एन सी ई आर टी की सीरीज़ स्टार्ट की हुई है जिसमें हम एन सी ई आर टी को बहुत अच्छे अच्छे तरीके से कवर कर रहे हैं। आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं NCERT EXPERT SERIES, जिसमें हम अपने जो हैं, हम जो भी ये वीडियो आएगी ये सीरीज़ की, इसमें हम टॉप टेन क्वेश्चन लेकर चलेंगे जिसको हम जो है सॉल्व करेंगे और आप सभी भी साथ साथ में सॉल्व करेंगे और कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देते हुए चलेंगे। हम क्वेश्चंस जो है इस तरीके से करेंगे कि हमारा जो टॉपिक है वो पूरे तरीके से कवर हो जाए कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और अगर अभी तक आप सभी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप कर सकते हैं और बेल आइकन को प्रेस कर सकते हो। टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन करना नहीं भूलना है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो देखिए यहाँ पर हम सभी के सामने फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सौर मंडल का सदस्य नहीं है? नहीं पूछा गया है, यानी कि हम पूछा गया which of the following is not a member of the solar system, यानी कि कौन सा सौर मंडल जो, जो हमारा सोलर सिस्टम होता है उसका सदस्य नहीं है। आपको पता होगा जो हमारा सोलर सिस्टम है। चलिए पहले हम जो यहाँ पर क्वेश्चन, जैसे कि आपके लिए टेस्ट है ये एक तरीके से, तो आप इसका आंसर देंगे, उसके बाद मैं एक्सप्लेनेशन दूंगी। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन है एक क्षुद्र ग्रह, दूसरा ऑप्शन है एक उपग्रह, तीसरा है एक नक्षत्र और चौथा है एक धूमकेतु। आपको बताना है सौर मंडल का सदस्य कौन सा नहीं है। आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं और कमेंट बॉक्स में आंसर दे सकते हैं। अब देखिए अभी तक आपने आंसर दे दिया होगा और अब हम इसकी जो एक्सप्लेनेशन है वो करते हैं। तो सौर मंडल, आपको पता होगा सौर मंडल में जो है आपका एक तो हमारा सन होता है, इसके साथ साथ हमारे जो आठ ग्रह हैं वो भी इसी के अंदर होते हैं, तो ये आपको पता होगा। और कुछ जो और भी जो पिंड होते हैं जैसे हमारे जो क्षुद्र ग्रह उल्का पिंड हो गए, ठीक है, धूमकेतु हो गए, ये सारे के सारे हमारे कहाँ पर आते हैं? सौर मंडल के अंदर पार्ट है ये। और सौर मंडल जो है वो किसका पार्ट है आप सभी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। अब देखिए सौर मंडल जो है उसके अंदर जैसे मैंने आपको बताया कि हमारा क्षुद्र ग्रह भी आता है, उपग्रह भी आता है, नक्षत्र जो है वो हमारा जो है सौर मंडल के अंदर नहीं आता है। नक्षत्र क्या होता है फिर ये समझ लेते हैं। नक्षत्र क्या होता है, जब जो तारों का जो समूह होता है जब उससे हम कोई भी जो इमेज होती है वो बनती हुई देखते हैं तो वो हमारा नक्षत्र होता है। ये उर्सा मेजर का एक पार्ट है नक्षत्र, इसे सप्तऋषि भी कहा जाता है, सप्तऋषि का भी एक पार्ट कहा जाता है, जिसमें सात तारे मिलकर क्या करते हैं, एक जो एक तरीके से जो इमेज होती है वो बनाते हैं। और उसी के सीध में क्या होता है, हमारा ध्रुव तारा होता है, जिससे क्या है हमें दिशा की पहचान होती है, क्योंकि जो ध्रुव तारा होता है, जहाँ पर भी ध्रुव तारा होता है वो हमेशा उत्तरी दिशा होती है, आपको ध्यान रखना ये बात भी। तो देखिए काफ़ी सारे आपके कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्लियर हो रहे हैं। I think आपको वीडियो अच्छी भी लग रही होगी और लग रही है तो आप क्या है लास्ट तक जाते जाते लाइक करके जाना मत भूलिएगा। अब देखिए यहाँ पर देखिए क्षुद्र ग्रह कहाँ पर होता है, इसे समझना इंपॉर्टेंट है। तो जो क्षुद्र ग्रह है हमारा, यानी कि एस्ट्रॉइड जो है हमारे, वो कहाँ पर होते हैं?
जो हमारा मार्स होता है और जो हमारा जुपिटर होता है उसके बीच में हमारा क्या होता है, क्षुद्र ग्रह होता है। आपको ध्यान रखना है। उपग्रह, उपग्रह का मतलब ग्रहों का भी जो ग्रह का जो छोटा पार्ट होता है, यानी कि इस तरीके से आप समझ सकते हैं जैसे कि राष्ट्रपति और फिर उपराष्ट्रपति। तो जो राष्ट्रपति होता है बड़ा होता है और उससे छोटा कौन होता है, उपराष्ट्रपति होता है। तो जो ग्रह है वो कौन होते हैं, ग्रह जिनका खुद का प्रकाश नहीं होता है उनको प्लेनेट कहा जाता है, उनको ग्रह कहा जाता है। और वो एक तारे, यानी कि हमारा जो सूर्य है उसे तारा माना गया है, सौरमंडल का मुखिया माना गया है, उसके चक्कर कौन लगाता है, ग्रह लगाते हैं। और जो ग्रहों का भी चक्कर लगाते हैं उसे उपग्रह कहा जाता है। तो ये जो है इसलिए आपका जो ये भी है, ये पार्ट है, जैसे कि पृथ्वी का उपग्रह यानी कि पृथ्वी की जो सैटेलाइट है वो कौन सी है, मून उसकी सैटेलाइट है, चांद जो चंद्रमा है उसकी सैटेलाइट है पृथ्वी की। तो पृथ्वी का चक्कर कौन लगाता है, चंद्रमा लगाता है, आपको ध्यान रखना है, वो उसका एक उपग्रह है। तो यहाँ पर ये भी हमारा सही है, ये भी हमारा सही है, फर्स्ट वाला भी। धूमकेतु, हमारे जो धूमकेतु होते हैं ये सौर मंडल जो सोलर सिस्टम होता है उसके छोर पर क्या होते हैं, ये जो हमारे धूमकेतु ये पाए जाते हैं और ये धूल के कणों वगैरह से बने होते हैं। तो ये भी हमारा होता है। तो यहाँ पूछा गया कौन सा सदस्य नहीं है, तो हमारा थर्ड वाला इसका जो ऑप्शन है वो करेक्ट होने वाला है। तो I think आपको बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम सभी के सामने है, सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा पिंड है। तो यहाँ पर आप ये क्वेश्चन ध्यान से समझिए और इसके बाद इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। फर्स्ट यहाँ पर ऑप्शन दे रखा है सूर्य, दूसरा यहाँ पर दे रखा पृथ्वी, तीसरा बृहस्पति और चौथा यहाँ पर शनि ग्रह। फर्स्ट सन, अर्थ, फिर है हमारा जुपिटर और उसके बाद सैटर्न। तो second largest body of solar system हमें बताना है यहाँ पर। तो I think अभी तक आपने आंसर कमेंट में कमेंट कर दिया होगा। तो देखिए सौरमंडल का सबसे दूसरा जो सबसे बड़ा अगर हम पिंड कहें तो आपको क्या लगेगा, दूसरा सबसे बड़ा पिंड कौन सा होगा? तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर हमें स्पेशली प्लैनेट नहीं कहा गया है, हमें पिंड कहा गया है। पिंड में, पिंड में हमारे क्षुद्र ग्रह वगैरह भी आ जाएंगे, ठीक है, और हमारे प्लैनेट भी आ जाएंगे, हमारे तारे भी आ जाएंगे, तो ये सारे के सारे हमारे पिंड के अंदर आ जाएंगे। तो अगर हम सोलर सिस्टम की बात करें तो उसमें सबसे बड़ा अगर कहें तो वो कौन होता है, सन सबसे बड़ा पिंड होता है, आपको ध्यान रखना है। इसके बाद हमारे ग्रह की गिनती होगी, यानी कि प्लैनेट इसके बाद आएंगे। और प्लैनेट में सबसे बड़ा प्लैनेट कौन सा है, उसमें हमारा जो है जुपिटर सबसे बड़ा प्लैनेट होता है। और क्या करता है, जुपिटर सन का चक्कर लगाता है। तो यहाँ पर दूसरा सबसे बड़ा जो पिंड है वो पूछा गया है, तो दूसरा तो इस अकॉर्डिंग हमारा जुपिटर होगा, क्योंकि पहला तो हमारा सन हो गया है, तो इसलिए हमारा जो ये सी वाला ऑप्शन है यानी कि बृहस्पति, ये यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम सभी के सामने है। देखिए सौर मंडल में हम जैसे जैसे सूर्य से दूर जाते हैं तो क्या होता है, ये हमसे पूछा गया है, ठीक। यानी कि जैसे जैसे हम सन से दूर जाते हैं तो उस टाइम पर सोल जो हमारा सोलर सिस्टम होता है उसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं, ये हमसे पूछा गया और कुछ ऑप्शन यहाँ पर दे रखे हैं। फर्स्ट ऑप्शन हमें दे रखा है ग्रहों का आकार क्रमशः घटता है, यानी कि जो हमारे प्लैनेट है उनका साइज़ क्या है, डिक्रीज होता है, ये बोला गया है यहाँ पर।
सेकंड ऑप्शन कह रखा है यहाँ पर, सूर्य के बहुत नज़दीक के ग्रह गैसों और तरल पदार्थों से बने हैं। यानी कि इन्होंने कहा है कि सूर्य के जो पास के ग्रह हैं वो क्या गैसेस और जो लिक्विड हैं उनसे बने हैं, और जो दूर के ग्रह हैं वो किससे बने हैं, वो रॉक से बने हैं, ये यहाँ पर कहा गया है। आप देखिए थर्ड ऑप्शन यहाँ पर कह रहा है हमें, ग्रहों द्वारा सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमण करने की अवधि बढ़ती जाती है। यानी कि ग्रहों के द्वारा जो प्लैनेट है उनके द्वारा सूर्य का चक्कर पूरा करने में, यानी कि आपको पता होगा जो पृथ्वी है वो भी एक प्लैनेट है, और पृथ्वी क्या है सूर्य से दूरी के अकॉर्डिंग हम देखें तो तीसरा ग्रह है पृथ्वी, ठीक है। तो यहाँ पर जो पृथ्वी है वो भी क्या करती है, सूर्य का चक्कर लगाती है, और बाकी सभी जो प्लैनेट है हमारे वो सूर्य का चक्कर लगाते हैं। तो जो सूर्य का चक्कर लगाया जाता है, इनका कहना है कि अगर सौर मंडल में जैसे जैसे सूर्य से दूरी बढ़ती जाएगी, यानी कि पृथ्वी, आपको पता है सूर्य के सबसे नज़दीक जो ग्रह है वो हमारा कौन सा है, सूर्य के सबसे नज़दीक हमारा जो ग्रह है वो है मरकरी, यानी कि बुध ग्रह सबसे नज़दीक है सूर्य के। तो जो बुध ग्रह सबसे नज़दीक है तो इसका मतलब क्या है, यानी कि इनका कहना है कि बुध ग्रह क्या है, बहुत कम टाइम लेता है सूर्य का चक्कर लगाने में, और पृथ्वी बुध से दूर है, तो इसका मतलब क्या, पृथ्वी ज़्यादा टाइम लेती है, ऐसा इनका कहना है एक चक्कर पूरा करने में। अब फोर्थ ऑप्शन देखिए, ग्रहों द्वारा सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमण करने की अवधि घटती जाती है। अब फोर्थ ऑप्शन में बिल्कुल उल्टा यहाँ पर कह दिया है कि जैसे जैसे ग्रह की दूरी बढ़ती है, प्लैनेट क्या सन से दूर होते हैं, वैसे वैसे चक्कर लगाने में क्या होगा, उनका जो टाइम होगा वो कम होता चला जाएगा, ऐसा इन्होंने यहाँ पर कहा है। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि कौन सा ऑप्शन इसका यहाँ पर करेक्ट है। तो देखिए इसका जो ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड है वो करेक्ट होगा। किस तरीके से, अब आप खुद ही एनालाइज कर सकते हैं। तो हम देखेंगे कि जिस तरीके से, जैसे कि अगर हमारे ये सन है और सन के चारों तरफ ये चक्कर लगा रहे हैं इस तरीके से, तो आप देख रहे हैं जैसे जैसे दूरी बढ़ रही है वैसे वैसे ये जो हमारा सर्कल है ये भी तो बड़ा हो रहा है ना। तो ये इतना बड़ा जो है यहाँ पर इसे चक्कर लगाने में, यहाँ पर कोई ग्रह है इसे इतना बड़ा जो चक्कर लगाने में टाइम ज़्यादा लगेगा, और जो ग्रह यहाँ पर है उसे कम टाइम लगेगा। तो इसी अकॉर्डिंग आप समझ सकते हैं कि सूर्य जो है, सूर्य के सूर्य से जैसे जैसे दूर जाएगा जो प्लेनेट, उसे क्या होगा, ज़्यादा टाइम लगेगा, और सूर्य के नज़दीक जो होगा उसे कम टाइम लगेगा एक चक्कर पूरा करने में। इसी वजह से जो हमारा बुध यानी कि मरकरी है वो क्या करता है, बहुत कम टाइम में क्या कर लेता है, सूर्य का चक्कर पूरा कर लेता है। अब कितने टाइम में करता है सूर्य का चक्कर पूरा मरकरी, वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। आने वाले क्वेश्चन में वो भी देखने वाले हैं, इसीलिए मैं आपसे अभी पूछ रही हूँ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर थोड़ी सी इसकी जो एक्सप्लेनेशन है वो दी गई है कि किस तरीके से जो हमारी अर्थ को लेकर यहाँ पर एग्जाम्पल बताया गया कि किस तरीके से जो अर्थ होती है जब सूर्य से सबसे दूर होती है और सूर्य के सबसे पास में होती है, वो चीज़ यहाँ पर बताई गई है। और आपको ध्यान रखना है जो ये अर्थ जो हमारा क्या करती है, आपको पता है जो प्लैनेट है वो दीर्घवृत्ताकार जो शेप होती है उसमें क्या करते हैं, वो चक्कर लगाते हैं सूर्य का, सन का। तो यहाँ पर जो है दीर्घवृत्ताकार यानी कि ये जो यहाँ पर ड्रॉ किया गया है इसमें जो चक्कर लगाते हैं इसे दीर्घवृत्ताकार कहते हैं। तो यहाँ पर जो है ये बताया गया है हमें कि किस तरीके से जो पृथ्वी है जब वो सूर्य के सबसे नज़दीक होती है उस सिचुएशन को क्या कहते हैं। एक ऐसा दिन आता है जिस दिन पृथ्वी सबसे नज़दीक होती है और एक ऐसा दिन आता है जिस दिन पृथ्वी सबसे दूर होती है सूर्य के, ठीक है। तो यहाँ पर ये दो सिचुएशन बताई गई है, उनके नाम पूछे जाते हैं, बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करने वाले होते हैं ये, तो आपको बहुत अच्छे से इसका कॉन्सेप्ट भी क्लियर करते हुए चलना है। और कब होता है ऐसा, यानी कि वो डेट जो है आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है। तो देखिए जब जो सूर्य जो है यानी कि जब पृथ्वी जो है सूर्य के सबसे निकट होती है, सबसे पास में होती है, वो जो होता है यानी कि वो जो दूरी होती है वो कम होगी पृथ्वी की। अगर पृथ्वी, अगर मानिए सूर्य के दूर जा रही है पृथ्वी तो दूरी भी तो बढ़ेगी, यानी कि पृथ्वी आप देख रहे हैं ये जो है इतना लंबा डिस्टेंस जो है यानी कि सूर्य से पृथ्वी इतनी दूर है, ये जो होता है इसे क्या कहा जाता है, जब सूर्य से पृथ्वी दूर होती है तो उसे क्या कहा जाता है, एपीहीलियन कहा जाता है, आपको ध्यान रखना है। और जब जो पृथ्वी जो है वो सूर्य के नज़दीक होती है उस दिन को कहा जाता है पेरीहीलियन, ठीक है, आपको ध्यान रखना है एपीहीलियन और पेरीहीलियन। एपीहीलियन को हिंदी में अपसौर कहते हैं और पेरीहीलियन को हिंदी में जो है उपसौर कहते हैं, आपको ये बात भी ध्यान रखनी है। अब जो है इसमें एक बात और आपको मैं बता दूं कि जो हमारा जो एपीहीलियन होता है यानी कि सूर्य से जो मैक्सिमम डिस्टेंस होता है हमारी अर्थ का, उसे एपीहीलियन यानी कि अपसौर कहा जाता है। और वो जो डिस्टेंस है वो हमारा कितना होता है, वो हमारा 152 मिलियन किलोमीटर होता है। तो आप देख सकते हैं। और इस दिन कब होता है ये आपको ध्यान रखना है, ये हमारा 4 जुलाई को होता है, ये भी बात आपको ध्यान रखनी है, 4 जुलाई को होता है, ठीक। अब देखिए अगर हम देखें, हम पेरीहीलियन की बात करते हैं यानी कि सूर्य के जब नज़दीक, सबसे नज़दीक ऐसा दिन आता है कि जब पृथ्वी जो है सूर्य का चक्कर पूरा करते हुए सबसे नज़दीक पहुंच जाती है सूर्य के, और उसके बाद उससे ज़्यादा नज़दीक नहीं पहुंच सकती है पृथ्वी। तो वो जो दिन होता है उस दिन को कब होता है वो दिन, उस दिन को कहा जाता है पेरीहीलियन। और कब होता है वो दिन, वो हमारा दिन होता है 3 जनवरी को, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखनी है। और मैक्सिमम डिस्टेंस जो है उस टाइम पर हमारे सूर्य, मिनिमम डिस्टेंस जो है सूर्य से पृथ्वी का वो होता है 147 या फिर हम कह देते हैं 147.1 मिलियन किलोमीटर। तो यहाँ पर हम 147 मिलियन किलोमीटर अप्रॉक्स जो है हम यहाँ पर ये बोल देते हैं। तो आपको ध्यान रखना है ऐसी स्थिति कब होती है, पेरीहीलियन कब होता है, 3 जनवरी को होता है, और एपीहीलियन कब होता है, 4 जुलाई को होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा सही ढंग से मेल नहीं खाता है।
यानी कि यहाँ पर हमें जो है हर किसी का एक एक जो करेक्ट मैच है वो करके दे रखा है और हमें बताना है इनकरेक्ट कौन सा मैच है। तो पहला देखिए, पहला एंड्रोमेडा और फिर यहाँ पर बता रखा है आकाशगंगा। दूसरा यहाँ पर दे रखा है दिन और रात, पृथ्वी का परिभ्रमण। तीसरा बता रखा है सबसे छोटा वर्ष बुध। फिर यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन प्रकाश मंडल बोना ग्रह। तो बताइए इसका कौन सा इनकरेक्ट ऑप्शन होगा। I think अभी तक आपने बता दिया होगा इसका आंसर। आप सभी को मैं बार बार नहीं बोलूँगी, आप सभी को वीडियो पॉज करनी है और खुद ही आंसर देना है। तो देखिए फर्स्ट जो ऑप्शन है एंड्रोमेडा। एंड्रोमेडा क्या है? वो एक आकाशगंगा है, यानी कि आकाशगंगा को हम गैलेक्सी कहते हैं, आपको ध्यान रखना है इंग्लिश में। तो एंड्रोमेडा जो है आकाशगंगा और पृथ्वी के सबसे हमारा जो सौर मंडल है, हमारा जो सोलर सिस्टम है, उसके सबसे पास वाली जो आकाशगंगा है, सबसे पास वाली जो गैलेक्सी है उसका नाम है एंड्रोमेडा। और हम कौन सी गैलेक्सी, हमारा जो सोलर सिस्टम है वो कौन सी गैलेक्सी के अंदर है, वो हमारा सोलर सिस्टम जो है वो मिल्की वे जो गैलेक्सी उसके अंदर है। और अगर अभी तक आपने सोलर सिस्टम वाला कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर नहीं हुआ है तो मैंने वीडियो पहले ही अपलोड की हुई है बहुत अच्छे तरीके से, नोट्स प्रिपेयर हैं उसमें, आप जाकर समझ सकते हैं, बहुत अच्छे तरीके से समझाया है। तो दो पार्ट्स में कवर किया, उसे जाकर आप देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अब देखो ये तो हमारा करेक्ट मैच हो रहा है क्योंकि एंड्रोमेडा एक गैलेक्सी ही है, तो ये तो हमारा बिल्कुल सही मैच हो रहा है। सेकंड देखो, सेकंड क्या रखा है, दिन और रात जो होती है वो किस वजह से होती है, यहाँ पर बता रखा है। इन्होंने कहा है जो रोटेशन करती है हमारी अर्थ, यानी कि पृथ्वी जो परिभ्रमण करती है, यानी कि पृथ्वी अपनी एक्सिस पर ही घूमती है, यानी कि ये जो पृथ्वी है वो इस तरीके से टेढ़ी है, थोड़ी साढ़े तेईस डिग्री टेढ़ी है, तो अपनी एक्सिस पर ही घूमती है, उसे हम रोटेशन कह देते हैं। और इसी वजह से दिन और रात होता है। किस तरीके से होती है दिन और रात, हमने जो ये पहले वाली देखी थी आप इसमें देख सकते हैं इस पिक्चर में। आप देखिए यहाँ पर जो हमारी पृथ्वी है, यहाँ पर हमारी जो ये पृथ्वी है ये अपने एक्सिस पर क्या कर रही है, अपने खुद का चक्कर पूरा कर रही है। और उसकी वजह से आप देख सकते हैं कभी कभार ऐसा होता है कि पृथ्वी जब अपने एक्सिस पर ऐसे घूमती है तो यहाँ पर जैसे देखिए यहाँ पर सुबह जो है सूर्य की रोशनी पहुंची और इसके हाफ हिस्से में जो है सूर्य की रोशनी नहीं पहुंचेगी, और जब इसका हाफ हिस्सा पूरा यहाँ पर आ जाएगा तो इस वाले हिस्से में पहुंचेगी और फिर इस वाले में नहीं पहुंचेगी। इसी वजह से दिन और रात होती है, आपको ध्यान रखना है। अब देखिए यहाँ पर ये वाला भी हमारा करेक्ट हो जाता है। अब यहाँ पर नेक्स्ट हमसे दे रखा है, हमसे बोल रखा है सबसे छोटा वर्ष जो है बुध, यानी कि मरकरी जो है सबसे कम ईयर जो है मरकरी में होता है, मतलब स्मॉलेस्ट ईयर जो है मरकरी में होता है। अगर अपनी पृथ्वी की बात करें, हमारा जो एक साल है वो 365 डेज में कंप्लीट होता है, और मैक्सिमम जब लीप ईयर हो जाता है तो 366 जो डेज होते हैं उसमें कंप्लीट होता है। पर यहाँ पर जो हमारा बुध ग्रह है वो बहुत कम टाइम में क्या करता है, जो सूर्य का चक्कर है वो पूरा कर लेता है और इस वजह से उसका जो एक साल है बहुत छोटा होता है। ये बिल्कुल बात ठीक है। और अब देखिए नेक्स्ट यहाँ पर जो है प्रकाश मंडल, बोना ग्रह। बोना ग्रह कौन सा है? प्लूटो को बोना ग्रह माना गया है, आपको ध्यान रखना। 2006 में जो है प्लूटो को जो है सोलर सिस्टम से जो है बाहर कर दिया गया और उसे एक बोना ग्रह जो है वो बना दिया गया है, ठीक है, बोल दिया गया आई ए यू ने ऐसा किया है, आपको ध्यान रखना है।
तो ये जो है प्रकाश मंडल, यानी कि ये जो ऑप्शन है आपका गलत है। प्रकाश मंडल ग्रह जो प्लैनेट है वो तो वैसे भी जो है उनके खुद के पास प्रकाश नहीं होता, तो प्रकाश मंडल नहीं है। तो यहाँ पर ये हमारा जो ऑप्शन होगा वो करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि इनकरेक्ट यहाँ पर पूछा गया था हमसे। अब देखिए यहाँ पर जैसे मैंने आपको कहा था कि हमारा जो मरकरी है वो 88 डेज़ में क्या कर लेता है, सूर्य का चक्कर पूरा कर लेता है और यही इसका एक साल होता है। और पृथ्वी 365 डेज़ में कंप्लीट करती है और ये इसका एक साल बनता है। तो यहाँ पर आपको ये इन दो के बारे में तो अच्छे से याद होना ही चाहिए, पृथ्वी और हमारा जो ये मरकरी है उसके बारे में। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट यहाँ पर पूछा गया हमसे क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से ग्रह आंतरिक ग्रह की श्रेणी में आते हैं? यानी कि जो हमारा इनर प्लैनेट है उसमें कौन कौन से जो प्लैनेट है वो हमारे आते हैं, वो यहाँ पे पूछे गए हैं। और अभी हम बात करेंगे कि जो आंतरिक ग्रह और बाहरी ग्रह हैं वो कौन कौन से होते हैं और किस, किस यानी कि उसके बीच में क्या क्या डिफरेंस है, आपको ये भी पता होना चाहिए। तो पहले आप इसका आंसर दीजिए और फिर मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन है पृथ्वी, मंगल, शनि। दूसरा ऑप्शन दे रखा है बुध, शुक्र, बृहस्पति, तीसरा है बुध, शुक्र, पृथ्वी और चौथा है शनि, मंगल, यूरेनस। तो देखिए पहली बात यहाँ पर जैसे मैंने आपको कहा कि आंतरिक ग्रह क्या होता है, आंतरिक ग्रह इनर प्लैनेट क्या होता है, जो सूर्य के पास में जो चार हमारे जो प्लैनेट होते हैं, स्टार्टिंग में सूर्य के चार जो प्लैनेट आते हैं वो हमारे आंतरिक ग्रह होते हैं, आंतरिक प्लैनेट होते हैं यानी कि इनर प्लैनेट। और वो किस चीज़ से बने होते हैं, वो हमारे जो चट्टानें होती है, रॉक्स होती है, उनसे बने होते हैं। आपको ध्यान रखना है ये हमारे इनर प्लैनेट होते हैं। और जो हमारे जो बारह ही प्लैनेट होते हैं, यानी कि आपको ध्यान रखना जो हमारा सोलर सिस्टम है वो सोलर सिस्टम में जो सूर्य है उसके यहाँ पर जो ये चार ये जो ग्रह हैं ये हमारे इनर हो जाएंगे। इसके बाद हमारे यहाँ पर एस्ट्रॉइड यानी कि क्षुद्र ग्रह आते हैं और इसके बाद फिर से चार प्लैनेट हैं और इन चार प्लैनेट को क्या कहा जाता है, इनको कहा जाता है हमारा बारह ही ग्रह। और ये गैसेस से बने होते हैं, आपको ध्यान रखना है, और लिक्विड से बने होते हैं। ये है इसका कॉन्सेप्ट, I think आपको समझ में आया होगा। अब देखिए यहाँ पर हमारा यहाँ पर पूछा गया है कि कौन से ग्रह आंतरिक ग्रह हैं। तो देखिए पृथ्वी पृथ्वी है, मंगल भी है, पर शनि नहीं है, तो ये हमारा गलत हो जाएगा। आपको ध्यान रखना है जो बारह ही ग्रह होते हैं, जैसे शनि है, शनि की जो शनि है उसके पास सेवन रिंग्स आपको पता होगी, और जो बारह ही ग्रह हैं वो गैसेस से बने हैं, हीलियम और हाइड्रोजन जैसे गैसेस से बने हुए हैं। साथ ही साथ इनके पास क्या होती है, इनकी खुद की रिंग भी होती है, तो ये भी ध्यान रखना है आपको। अब देखो बुध बुध है इसका, शुक्र भी है, पर बृहस्पति नहीं है। जैसे मैंने आपको बता रखा है कि जो मार्स होता है, जो मंगल ग्रह है और जो हमारा बृहस्पति है उसके बीच में जो है एस्ट्रॉइड्स आ जाते हैं, क्षुद्र ग्रह आ जाते हैं, जो इन्हें क्या है इनर और जो आउटर जो प्लैनेट है उसके बीच में डिवाइड करते हैं। तो ये वाला भी गलत हो गया। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट ऑप्शन है बुध, शुक्र और पृथ्वी। तो बुध है, शुक्र भी है हमारा यानी कि वीनस, और पृथ्वी भी है हमारी, तो ये ऑप्शन अपना करेक्ट हो जाएगा। और अब जो है हम इसकी थोड़ी सी यहाँ पर देख लेते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो ये स्टार्टिंग के चार यहाँ तक के आप देख रहे हैं, बीच में जो ये आपको दिखाई दे रहे हैं छोटे छोटे, ये एस्ट्रॉइड हैं।
यानी कि इस एस्ट्रॉइड जो बेल्ट है वो भी कहा जाता है क्षुद्र ग्रह की जो बेल्ट है वो भी कहा जाता है क्षुद्र ग्रह होते हैं। और ये क्षुद्र ग्रह क्या हैं, छोटे छोटे जो पिंड होते हैं उन्हें कहा जाता है क्षुद्र ग्रह। छोटे छोटे जो मिट्टी के जो पिंड होते हैं ये भी क्या करते हैं, सूर्य का चक्कर लगाते हैं, जिस तरीके से प्लैनेट लगाते हैं। और ये क्या करते हैं, इनर और आउटर जो ये प्लैनेट होते हैं इन्हें डिवाइड करते हैं। तो स्टार्टिंग के चार जो हैं हमारे, यानी कि मरकरी, इसमें वीनस आ गया यानी शुक्र, फिर अर्थ और ये मार्स, ये चार जो हैं ये इनर प्लैनेट हैं हमारे। और ये चार जो हैं हमारे ये कौन से होते हैं, आउटर प्लैनेट होते हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए नेक्स्ट यहाँ पर, और यहाँ पर आप ये देख रहे हैं ये हमारा जो है यहाँ से आते हुए जो उल्का पिंड होते हैं ये होते हैं, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ पर क्वेश्चन है, हमें तीन स्टेटमेंट दी गई है, फिर कहा गया है कि कौन सा यहाँ पर हमारा ठीक होगा ऑप्शन। पहले दे रखा है चूंकि पृथ्वी की धुरी अपनी अक्ष के लंबवत रहती है इसलिए यहाँ मौसम का परिवर्तन होता है। दूसरा, पृथ्वी और मंगल की कक्षाओं के बीच में क्षुद्र ग्रहों की कक्षा बनी हुई है। तीसरा ऑप्शन है यूरेनस ग्रह अपनी धुरी पर पश्चिम से पूर्व की ओर घूमता है। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा यहाँ पूछा गया। पहले दे रखा है फर्स्ट और सेकंड सही है और तीसरा गलत है। दूसरा ऑप्शन दे रखा है सेकंड और थर्ड सही है और पहला गलत है। तीसरा ऑप्शन है थर्ड और फर्स्ट गलत है और जो सेकंड है वो सही है। फोर्थ ऑप्शन है यहाँ पर सेकंड और थर्ड गलत है और फर्स्ट सही है। तो देखो जो पृथ्वी होती है वो अपनी अक्ष जो होती है, यानी कि अपना जो अक्ष होती है उस पर झुकी हुई होती है साढ़े तेईस डिग्री जैसे हमने बता रखा है, और अपने कक्ष पर वो क्या होती है, लंबवत होती है। इसी वजह से मौसम में परिवर्तन होता है, जो ऋतु चक्र होता है हमारा, ठीक है, और उसमें जो परिवर्तन जो है, चेंजेस जो होते हैं सीजन्स में हमारे, तो वो सारे के सारे, कभी सर, जैसे सर्दी का मौसम आता है, गर्मी का मौसम आता है, वसंत ऋतु आती है, सारे के सारे किस वजह से होती है, इसी वजह से होती है, आपको ध्यान रखना है। और ये कब होता है, जब सूर्य का चक्कर पृथ्वी लगाती है अपनी एक्सिस पर, तब होता है, ये आपको ध्यान रखना है, और उसके बिना नहीं होगा। तो यहाँ पर जो है ये हमारा बिल्कुल ठीक है। अब देखो सेकंड ऑप्शन क्या कह रहा है, पृथ्वी और मंगल की कक्षाओं के बीच में क्या है, यानी कि जो हमारी जो ये ऑर्बिट हैं जिसमें हमारा कौन कौन से ऑर्बिट आ गए हैं, अर्थ और मंगल, मार्स जो है, उन दोनों के बीच में ये कह रहे हैं क्षुद्र ग्रह होते हैं, पर ऐसा तो हमने नहीं पढ़ा है, हमने पढ़ा है जुपिटर और मार्स के बीच में होते हैं, तो ये ऑप्शन हमारा इनकरेक्ट है। अगला देखो, अगला यहाँ पर कह रहा है यूरेनस जो ग्रह है वो अपनी धुरी पश्चिम से पूर्व घूमता है। तो मैंने आपको बताया था यूवी आपको याद रखना है, ये जो दो ग्रह हैं यूवी रेज आपने सुनी है, इससे दो ग्रह बन जाते हैं, यूरेनस हो जाएगा यहाँ से हमारा और यहाँ से हमारा वीनस हो जाएगा। तो यूरेनस और वीनस ग्रह जो है वो क्या करते हैं, वो सूर्य जितने भी प्लैनेट हैं हमारे एंटी क्लॉकवाइज चक्कर लगाते हैं, पर ये दोनों के दोनों ग्रह क्या क्लॉकवाइज चक्कर लगाते हैं, यानी कि हमारी अर्थ जो है पश्चिम से पूर्व की तरफ घूमती है, पर यूरेनस और वीनस जो है पूर्व से पश्चिम की तरफ घूमते हैं, उल्टे घूमते हैं, ठीक है। तो इस वजह से जो है ये हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पर ऑप्शन ये वाला भी गलत हो जाएगा। तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट है और बाकी सारे ऑप्शन जो हैं यहाँ पर हमारे गलत है, इस वजह से हमारा ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
तो यहाँ पर यही चीज़ एक्सप्लेन की गई है कि किस तरीके से जो है मौसम में जो विभाजन है, जो मौसम में जो परिवर्तन होता है, गर्मी, सर्दी, वसंत और शरद ऋतु आती है, वो इसी वजह से आती है। सूर्य के चारों ओर जब पृथ्वी जो क्या करती है, अलग अलग स्थिति में परिवर्तन होता रहता है, यानी कि पृथ्वी जब सूर्य के चारों ओर घूमती है तो उस वजह से क्या होता है, हमेशा उसका कोई एक फेज़ जो है पृथ्वी का वो सूर्य के साइड होता है तो वहाँ पर जो गर्मी हो जाती है, दूसरे साइड जो है दूसरी ऋतु आ जाती है। तो ये जो चक्र है वो बना रहता है। तो मौसम परिवर्तन कब होता है आपको याद रखना है, जब रेवोल्यूशन करती है पृथ्वी किसका, सूर्य का, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब देखो पृथ्वी जो है अपनी दूरी पर पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, इंपॉर्टेंट है ये। अब देखो यूरेनस जो है वो क्या है, वो सबसे दूर का ग्रह है सूर्य के। अगर हम सूर्य से देखें, सन से देखें तो यूरेनस जो है दूर का ग्रह है और वो अपनी दूरी पर क्या करता है, पूर्व से पश्चिम की ओर घूमता है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पर प्रा, प्राचीन समय में लोग रात में दिशा का निर्धारण किस तरीके से करते थे, ये हमें यहाँ पर बताना है। यानी कि डायरेक्शन जो है वो किस तरीके से डिसाइड करते थे, रात को पूछा गया स्पेशली। तो रात को हमारे सन नहीं होता है, दिन में हम सन को देख कर कर सकते हैं, पर रात में हम जो है सन नहीं होता है तो हमारे पास चांद और तारे होते हैं और उसके अकॉर्डिंग आपको बताना किस तरीके से किया जाता था। पहला ऑप्शन है ध्रुव तारा, दूसरा चांद, तीसरा मंगल ग्रह और चौथा है सूरज। जैसे कि वीडियो स्टार्ट हुई थी तभी मैंने आपको बताया था कि हमारा जो पोल स्टार है यानी कि जो ध्रुव तारा होता है वो कहाँ पर होता है, नॉर्थ में होता है, यानी कि उत्तर दिशा में होता है। तो ये क्या करता है, उत्तर दिशा में हमेशा स्थित रहता है और जो सप्तऋषि होते हैं उसके थ्रू हम जो है इसकी डायरेक्शन का पता लगा सकते हैं, क्योंकि सप्तऋषि जहाँ पर बनता है हमारा उसी के सीध में जो है ये ध्रुव तारा हमें दिखाई देता है और इसकी स्थिति कभी भी चेंज नहीं होती है। और वो जो दिशा होती है उसे हम उत्तरी दिशा कहते हैं, यानी कि नॉर्थ जो डायरेक्शन है वो कहते हैं। तो इस ध्रुव तारे की वजह से हम रात को क्या कर सकते हैं, दिशा का निर्धारण कर सकते हैं कि ये मतलब कि हम डिसाइड कर सकते हैं, हमें हमें पता चल सकता है कि कहाँ पर कौन सी दिशा है। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सभी के सामने है, निम्नलिखित कथन पर विचार करें। तो पहला ऑप्शन दे रखा है सौर मंडल में आठ ग्रह, तो आठ ग्रह हैं, क्या आठ ग्रह हमारे सौर मंडल में, हमें आप ये बताइए, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला यहाँ पर ऑप्शन दे रखा है आंतरिक ग्रह चट्टानों से बने। ये सारे कॉन्सेप्ट हमारे क्लियर हो चुके हैं अभी तक। सी ऑप्शन बाहरी ग्रह गैसों और तरल पदार्थों से बने होते हैं। तो यहाँ पर देखो सोलर जो मंडल है यानी कि सोलर सिस्टम जो है उसमें आठ ग्रह हैं, बिल्कुल ठीक है। प्लेटो जो है, प्लेटो जो है पहले हुआ करता था, पर 2006 में आई ए जो यू है, आई ए यू, उसने जो है उसे बाहर कर दिया गया ग्रह की उससे, और बोना ग्रह जो है साबित कर दिया गया उसे। तो ये जो है बिल्कुल ठीक है फर्स्ट ऑप्शन। सेकंड देखो आंतरिक ग्रह जो है हमारे चट्टानों से बने होते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था, और बारह ग्रह जो होते हैं गैस और जो तरल पदार्थ हैं उनसे बने होते हैं। तीनों ऑप्शन हमारे करेक्ट है और इस वजह से हमारा जो है उपरोक्त सभी जो है सही हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया, निम्नलिखित में से कौन सा कथन ग्रह से संबंधित नहीं है? तो ग्रह से संबंधित नहीं है। अब प्लेनेट के बारे में अगर आपको बहुत अच्छे से पता है कि प्लेनेट किसे कहा जाता है तो आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। पहला ऑप्शन है वे आकर्षण के केंद्र के आसपास गतिशील वस्तु हैं। दूसरा है ग्रहों के पास प्रकाश का अपना स्रोत होता है। तीसरा, ग्रह सौर मंडल का हिस्सा है। चौथा, वे अन्य खगोलीय पिंडों को उनकी करीब जो स्थित से आकर्षित कर सकते हैं। तो देखो, उनके पास जो है एक ऐसा जो आकर्षण केंद्र होता है जिसके वजह से वो क्या गतिशील होते हैं, ये बात बिल्कुल ठीक है, ठीक है। वो एक सूर्य को, एक सन को अपना बीच का केंद्र मानकर उसके चारों ओर क्या है गतिशील होते हैं, सूर्य का चक्कर लगाते हैं। और गुरुत्वाकर्षण जो ग्रेविटेशनल फोर्स है उसकी वजह से जो है जो ये ग्रह हैं वो आपस में नहीं टकराते हैं, ठीक है। आपको ये भी पता होना चाहिए, ये अलग अलग ऑर्बिट में जो है सूर्य का चक्कर लगाते हैं इसी वजह से। अब देखो जो ग्रह है उनके पास खुद का प्रकाश है, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है बहुत बार, जो प्लैनेट होते हैं उनके पास खुद का जो अपनी जो सोर्स ऑफ लाइट है वो नहीं होती है, वो तारों से क्या करते हैं प्रकाश लेते हैं। और सबसे बड़ा तारा कौन सा है हमारे सोलर सिस्टम में? सन है, और यही सबको क्या करता है प्रकाशित करता है। तो ये बात ध्यान रखनी है, और यही हमारा इनकरेक्ट ऑप्शन है और यही हमारा सही हो जाएगा हमारा ऑप्शन, ठीक है, क्योंकि हमसे नहीं पूछा गया है। अब सी भी देख लो, ग्रह सौरमंडल का हिस्सा है, बिल्कुल ग्रह सौरमंडल का हिस्सा है। और जो ये क्या खगोलीय पिंड एक दूसरे जो आकर्षित होते हैं और इस वजह से उनकी जो स्थिति वो कायम रहती है, ठीक है, ग्रेविटेशन फोर्स की वजह से। तो हमारा सी ये जो बी वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। और थोड़ी सी इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं फटाफट। 2006 में जो है एक तो ये काम हुआ था कि जो प्लेटो है उसे जो है ग्रह के उससे बाहर निकाल दिया गया था, ठीक है, बोना ग्रह बना दिया गया है। दूसरी चीज़ जो है हमें बताई गई है कि जो हमारा जो खगोलीय अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ है उसने क्या किया था, जो प्लैनेट है उसको लेकर जो है परिभाषा दी थी, डेफिनेशन दी थी कि एक प्लैनेट किसको एक प्लैनेट माना जाएगा, ये जो डेफिनेशन है ये दी थी। तो ये आपको बातें ध्यान रखनी है किसको प्लैनेट कहा जा सकता है। पहले यहाँ पर कहा गया है कि इसे क्या है, यानी कि जो भी प्लैनेट है उस जो भी प्लैनेट है उसे क्या करना पड़ेगा, उस को हम प्लैनेट कहेंगे जो क्या करता होगा, एक तारे की परिक्रमा करता होगा। और सोलर सिस्टम में वो तारा कौन है, सूर्य वो तारा है, ठीक है। दूसरा यहाँ पर बता रखा है यह इतना बड़ा होना चाहिए, यानी कि जो प्लैनेट है उसे जब प्लैनेट कहा जाएगा जब उसका साइज इतना बड़ा होना चाहिए कि वह क्या है एक गोलाकार आकृति में इसे करने के लिए प्राप्त जो गुरुत्वाकर्षण यानी ग्रेविटेशनल फोर्स है वो लगा सके, ठीक है, ये भी होना चाहिए, यानी ग्रेविटेशनल फोर्स लगा सके इतना बड़ा होना चाहिए वो। यानी कि इसका मतलब ये है कि उसकी ऑर्बिट में कोई दूसरा जो कोई भी खगोलीय पिंड है वो ना आ पाए और वो क्या है सुरक्षित रूप से क्या है सूर्य का चक्कर लगा सके, इतना बड़ा होना चाहिए।
सी देखो यहाँ पर थर्ड दे रखा है, यह काफ़ी बड़ा होना चाहिए ताकि इसका गुरुत्वाकर्षण सूर्य के चारों ओर इसकी कक्षा यानी कि इसकी जो क्लास है के समान आकार ही किसी भी अन्य वस्तु को हटा दे। जैसे आपको पता है कि जो पृथ्वी है, अर्थ है, उस पर क्या पड़ता है, हमारा जो उल्का पिंड है वो कई बार गिर जाते हैं। तो जो उल्का पिंड जब पृथ्वी पर कई बार गिर जाते हैं तो जो हमारा मध्यमंडल होता है, जो हमारी जो हमारा ये जो एटमॉस्फेयर होता है उसकी लेयर्स में थर्ड पे हमारा जो है मध्य मंडल होता है, वो क्या करते हैं, उल्का पिंड को जला देता है। और यहाँ तक कि आपको ये ध्यान रखना है जितने प्लैनेट होते हैं वो अपने ऑर्बिट पे किसी दूसरे कोई भी खगोलीय पिंड है उसे नहीं आने देते हैं। तो ये जो चीज़ है ये चीज़ होनी चाहिए और ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो लगा कर क्या कर सकते हैं, कर सके अपने ऑर्बिट पे ही बना रही, किसी दूसरे के ऑर्बिट में ना जाए, ऐसा होना चाहिए, उसको प्लैनेट कहेंगे। ये डेफिनेशन इस प्लैनेट की यहाँ पर बताई गई है। इसी के साथ आपके सारे क्वेश्चन कंप्लीट अभी नहीं हुए हैं, एक लास्ट क्वेश्चन बचा हुआ है। स्थलीय ग्रह डैश सूर्य का निकटतम पड़ोसी है। तो स्थलीय ग्रह कौन से होते हैं, जिसमें आपको कहा चट्टानी ग्रह या फिर जो स्थलीय ग्रह हैं वो आंतरिक ग्रहों का कहा जाता है। और आंतरिक ग्रह यहाँ पर कौन सा है, और इसके साथ यहाँ पर पूछा गया सूर्य के सबसे निकटतम जो आंतरिक ग्रह है वो कौन सा है, स्थलीय ग्रह कौन सा है। तो बुध जो है सबसे पहले आता है, सूर्य के बाद ही बुध यानी कि मरकरी आता है, और ये हमारा आंतरिक ग्रह भी है और ये स्थलीय ग्रह भी कहा जाता है जो हमारे चट्टानों से बना होता है और सूर्य के सबसे पास भी है, निकटतम भी है। तो फर्स्ट ऑप्शन अपना करेक्ट हो जाएगा। इसी के साथ हमारे सारे क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं और आपको ये बिल्कुल मस्त वाली जो ट्रिक है वो याद रखनी है, जिसकी वजह से आप जो है सन से दूरी के अकॉर्डिंग क्या कर सकते हैं, इसे जो ग्रह हैं उसे याद कर सकते हैं। माई यहाँ पर देखिए, my very excited mother just served us nachos. M से हमारा मरकरी हो जाएगा, वी से वीनस, ई से अर्थ, एम से मार्स, फिर जुपिटर, जे से एस से सैटर्न, यू से यूरेनस और एन से नेपच्यून। और यूवी जो होते हैं वो क्या करते हैं, यानी कि यूरेनस और वीनस जो हैं ये दो ग्रह ऐसे हैं जो क्या करते हैं सूर्य का जो है जो क्लॉकवाइज जो चक्कर है वो लगाते हैं। आपको ध्यान रखना है, पूर्व से पश्चिम घूमते हैं, सूर्य का चक्कर लगाते हैं। तो ये आपने यहाँ पर समझ लिया। इसके बाद हमारा कंप्लीट है। और अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो अपने फ्रेंड्स के पास, और साथ साथ में आप क्या कर सकते हो, कमेंट करके भी मुझे बता सकते हो। देखिए बहुत मुश्किल से टाइम निकाल के मैं आप सभी के लिए वीडियो बना रही हूँ, तो उसे उसको लेकर भी थोड़ा सा आपको जो है अप्रिशिएट करना चाहिए मुझे, जिससे मुझे मोटिवेशन मिल सके और साथ साथ मैं आप सभी के लिए ऐसे ही कॉन्टेंट ला सकूँ। और Telegram GROUP को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Thank you for watching this video.